कि आज हम बात करने जा रहे हैं मेकेनिकल वेब की बारे में नाम से लग रहा है मेकेनिकल वेब हमने नाम इससे पूरा नहीं लिखा है यह मेकेनिकल वेब मेकेनिकल वेब का मतलब क्या होता है ऐसी वेब जिसको चलने के लिए मीडियम की जरूद पड़ती है मीडियम की जरूद पड़ती है उसको हम मेकेनिकल वेब कहते हैं ठीक है अच्छा वेब चलने के लिए हाँ साउंड है बहुत सारी वेज हैं जो कि मेकेनिकल वेप्स हैं तो मेकेनिकल वेप्स चलने के लिए हमको मीडियम चाहिए पहली बात मीडियम भी कैसा हो पहली चीज मीडियम कैसा हो ज़र समझेगा हमने जब बोला हमने बोला बोला जो वर्ड बोला वो उसका नाम में बोला तो हमारे मुझे पास की जो पार्टिक्ल्स थे वो ऐसे लेट हुए और थोड़ा सा जब बोला हमने ऐसे बोला तो वो थोड़ा सा मुझे दूर गए और दूर जाने के बाद अगर वापस लोट के ना आते हमारे मुँ के पास के particle तो वहाँ vacuum crate हो जाता फिर हम दुबारा नहीं बोल सकते थे बोलते तो आवाज आप तक पहुंचती नहीं तो यानि कि वो particle जो हमने बोला बोला था वो हमारे मुँ से थोड़ा दूर गए थे फिर वापस लोड के हमारे मुँ के पास medium particles और medium particle wave को ले जाएंगे तो उसके लिए जो wave का source है उसके पास particle का होना जरूरी है हमारे मुह के पास होना चाहिए अब वो मुह से दूर जाएंगे फिर पास आएंगे तो यह oscillation करते रहेंगे और हमारी जो बात है वो आप तब पहुंचाएंगे वो आपके कान की property है कि उस wave को सुन करके उसको decode करके वो समझ जाती है समझ जाता है जो भी आप कहें उसको खैर दूसरी बात हमने जब बोला बार बार हम बोला बोला बोलने हैं तो वो जो आवाज गई वो लगातार उसमें टेंडेंसी थी और लगातार आगे बढ़ती चली जा रही थी यह property क्या कर आती है इनर्शिया तो यानि कि वेब के चलने के लिए दो प्रबर्टी मीडियम में होनी ही चाहिए एक तो मीडियम इलासितिक होना चाहिए उसमें इलासिसिति होनी चाहिए और दूसी चीज मीडियम में इलर्शिया होना चाहिए चुकि इनर्शिया मास पे डिप्रिण कर किसी तालाब में डालने तो आप देखते हैं कि तालाब के ऊपर वाले सर्फिस में आपको वाटर के रिपल्स दिखाई पड़ेगी ऐसे इसे वेव दिखाई पड़ेगी ठीक है क्या है यह क्यों ऐसा हो रहा भई एक तो डिस्टर्विंस है हमने पत्थर का टुकड़ा डाला यानि कि पानी को डिस्टर्व कर दिया और वो डिस्टर्विंस लगातार आगे बढ़ रहा है हम जब बोल रहे हैं तो हम अपने मुग के पास या आज़ पास का जो मीडियम है उसको डिस्टर्व कर रहे हैं और वो डिस्टर्विंस बिना अपना शेप बदले आप तक चोब सबलगिये है जब पानी में पत्थर हमने डाला तो जिस पथर गिरा उस जगह गड्डा हो गया होगा, जब पथर अंदर गुसा होगा तो गड्डा होगा होगा हुआ होगा ना फकी बात है प्रैट्टरिली आफ सोचिएगा अब पानी irastik होता है तो जब हमने वहां गड़ा किया तो पानी ने क्या किया होगा उसको oppose किया होगा तो अगल बगल से water आकर के उसको भर रहा होगा अब speed से आ गया गड़ा भर गया लेकिन medium में inertia की property है तो लगातार पानी का flow बढ़ता चला गया और गड़ा पटने के बाद भी पूरा बराबर होने के बाद भी थोड़ा सा अगल बगल से water आता गया और आने के बाद वहां ज़्यादा water create हो गया नहीं level से थोड़ा ऊपर पानी हो गया फिर inertia उसको oppose किया पानी फिर दूर हुआ जो दूर हुआ वही repulse के form में आगे बढ़ गया यह waves होती है यह wave क्या है wave is a disturbance लिखें wave की definition लिखेगा wave is a disturbance produced in a material medium ज़रूरी उसके लिए condition क्या है कि medium होना चाहिए without medium wave आगे नहीं बढ़ सकती है हाँ मैं material wave की बात कर रहा हूँ mechanical wave उसके बारे में आगे चलके आप पढ़ेंगे electromagnetic wave जो without medium भी आगे बढ़ती wave लिखें wave is a disturbance वो एक disturbance होता है wave is a disturbance produced in a material medium produced in a material medium जैनी medium कैसा होना चाहिए जिसमें material हो हमने भी क्या कहा inertia की property हो inertia किसमें होती है mass में होती है यानि कि mass होना चाहिए इसलिए हमने word यूज क्या material medium material medium and advancing with a definite speed and advancing with a definite speed in the medium without changing its form अपना form वो चेंज नहीं करती यानि मैं अगर बोल रहा हूं तो जिस form में हम बोल रहें वही format आप तक पहुंचा रही है वो medium अब wave की कुछ characteristics होती है उन्हें आप memorize कर लीजेगा लिखवाने रहा हूं wave की characteristic के लिए पहली बात medium कैसा होना चाहिए इलास्तिक होना चाहिए medium में inertia होना चाहिए inertia बोले तो mass होना चाहिए क्योंकि mass में inertia होती है दूसी बात जब एक disturbance क्रेट होता है तो medium पार्टिकिल अपना place चेंज करके यहां से वहां नहीं जाते वे केवल अपनी जगे पर oscillate करते हैं और अपनी energy को अपने neighboring पार्टिकल को transfer करते हैं यानि वो energy transfer करते हैं they are not supposed to move from one place to other अभी मैं example बता रहा हूँ अब लिखे types of waves waves कितने type की होती है mechanical wave के हम बात कर रहे हैं फिर समलिजिएगा types of waves types of waves जरा समझने की courses करिएगा number one लिखे transverse waves number one है transverse waves ये नाम आगे तक आपको परिशान करेगा तो वहाँ बताया जाएगा कि आप पढ़ चुके हैं इसलिए ध्यान से इसको रखिएगा जरा समझने की courses करिएगा मैंने एक रस्ती ले ली ऐसे और इस रस्ती को ऐसे बान दिया यहाँ पर और इसमें बहुत सारे points हमने ऐसे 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 बना लिये और हमने ये वाला इसका किनारा पकड़ा और इसको ऐसे बिलकुल एकदम से उठाया और ऐसे जड़क दिया ऐसे तो ये वेव ऐसे चली सही कह रहा हूं में यानि इधर तो वेव जा रही है यानि ये क्या है direction of propagation of वीव direction of propagation of वीव ये वेव की propagate करने की direction है ये वेव की propagate करने की direction है ज़रा समझिएगा ये जो रसी वे पार्ड के लिए नंबर वन था क्या वो यहां से यहां गया ये जो रसी के नहीं किया ना वो वही पर उपर चला गया ये पार्ड के लिए यहां गया ये पार्ड के लिए यहां गया ये यहां गया ये यहां गया ये कहा गया यहां गया यहां गया ऐसे जा रहा है क्या देख रहें आप बोलगे देख रहें कितनी गंदी गंदी वेब बना रहे हैं अच्छा सार excited diagram बनाएगा क्या देख रहें आप कि Medium के particle wave के चलने के Parpendicular Oscillate कर रहे हैं तो इस प्रकार का जो oscillation होता है इस प्रकार की वेब को हम transverse वेब कहते हैं definition clear हो गई हम क्या कहेंगे कि एक ऐसी वेब जिसमें medium के particles पहले हमने कहा वेब में medium के particles अपना place change नहीं करते जैसे for example अगर आप तालाब में कार्ख का टुकड़ा फेक दे प्लास्टिक की कोई धकन भेक दे और वो किनारे नहीं आएगा अगर उसको disturb करोगे पानी को ऐसे थप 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 करोगे तो वेब ऐसे जाएगी और वहीं पर कार्ख का टुकड़ा उपनीचे उस्लेट करेगा किनारे नहीं आएगा हो यानि medium के particle अपनी जगे नहीं change करते के वह वो disturbance भेजते हैं तो transverse वेब क्या होती है ऐसी वेब जिसमें medium पार्टिकिल वेब के चलने की डिरेक्शन के perpendicular oscillate करते हैं समझ में आई बात लिखिए transverse वेब अर दे वेब इन विच इन विच दे मीडियम पार्टिकिल्स दे मीडियम पार्टिकिल्स ओसिलेट दे मीडियम पार्टिकिल्स ओसिलेट ओसिलेट करते हैं ओसिलेट एलोंग दे डिरेक्शन एलोंग दे डिरेक्शन कौंसिडेक्शन में पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर टू दे direction of propagation of wave along the direction perpendicular to the direction of propagation of wave wave आगे propagate कर रही है आगे wave चल रही है और यह जो particle है वो अपनी जगे के perpendicular oscillate कर रहे है तो this type of wave is known as transverse wave इसको transverse wave कहते हैं ठीक है अब जोड़ा थोड़ा और इसमें समझेगा दुबारा मैं इस diagram को बना देता हूँ कुछ लिखना है हमको देखिए actually मैं यह तो मैं रसी का example ले रहा हूँ यह active हुआ क्यों होगा ऐसा जरा समझने की कोशिश करिएगा जब यह वेब चली होगी न यह particle number one यह particle अपनी जगे से उपर गया होगा चुकि यह elastic properties में होती है तो यह बगल वाले particle को भी अपनी और खींसता है बगल वाले particle को भी इसने खींचा होगा यह यहां गया होगा बगल वाला यहां गया होगा थोड़ा कम जाएगा इस परकार से गया होगा ठीक है इसके बाद इस wave की जो energy है खतम हो गई होगी यह नीचे आ गया होगा ठीक है इस परकार से wave लगाता है कुछ पार्ट की नीचे गया होगे तो इस परकार से wave चल रही होगी हमें उससों explain नहीं करना है समझने के लिए मैं बता रहा हूँ ठीक है रस्टी का तो मैं को एक उल एक्जामपल ले रहा हूँ देखे जान से तो यह wave चल रही है यह direction of provocation of wave है और यह wave आपकी चल रही है थोड़ा सा diagram अपने हिसाथ बना लिजेगा थोड़ा सा diagram ठीक ही ठाक बन रहा है अब देखो इस wave में upward direction के maximum जो displacement होता है उसको हम crest कहते हैं क्या कहते हैं crest कहा जाता है और downward direction के maximum displacement को trust कहते हैं ठीक है तो जड़ा paragraph change करके लिखे paragraph change करके लिखे the maximum displacement the maximum displacement in the upward direction is called crest the position of maximum displacement तो बढ़ा दीजेगा the position of maximum displacement the position of maximum displacement in the upward direction is called crest crest कहते हैं and the position of maximum displacement in the downward direction is called trough t-r-o-u-g-h is called trough अब देखिए लिख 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 लिखे हैं is called trough अब ज़णा समझेगा तीन तरीके समझेगा यहां से अगर मैं मानू वेब चल लई है तो यह वेब गई और फिर उसी position में आ गई जहां से वेब चलती है लोड के उसी पोजिशन में लोड आए तो मैं कहता हूँ कि उसने एक औरसलेशन कवर कर लिया कह सकता हूँ ना जहां से चली हमने यहां से चलाया था करस्ट से और फिर करस्ट में आ गए तो एक औरसलेशन कम्प्लीट हो गया खेर हमने का वेव यहां से चली और यह complete होकर के फिर यहां पहुंच गई ट्रफ से गई लॉड के ट्रफ में आ गई तो एक oscillation complete हो गया तीसरी बात हमने का वेव यहां से गई और यह लॉड के यहां गई एक oscillation हो गया तो दो लगातार crest या दो लगातार trough के बीच की दूरी को हम wavelength कहते हैं क्योंकि wavelength आप जानते हैं wavelength क्या होती है the distance traveled by the wave in one oscillation एक oscillation करने में जो distance वो cover करती है आगे की direction में उसको wavelength कहते है नाम सोना है आपने wavelength का तो आप क्या कहेंगे the distance between two successive crest लिखे the distance between two successive crest और two successive trough is known as wavelength of the light of the wave लाइट न कहिए ठीक है एक बात और transverse wave चलने के लिए जरूरी है medium elastic तो होना चाहिए ठीक है लेकिन उसमें रेजिडिटी होनी चाहिए आपको elasticity पढ़ाई गई है मतलब particle एक जगे से दूसी जगे पर transfer करें तो ना तो उसका volume change हो ना उसका length change हो वो केवल अपनी position से हटे और load के वहीं पर आ जाए तो यानि किसी भी solid में केवल transverse wave प्रेड्यूस की जा सकती है gas में नहीं हो सकती है gas में ऐसा nature नहीं होता है और liquid में हो सकती है केवल upper surface में अंदर नहीं हो सकती है तो paragraph change करके and note करके लिख दिजेगा एक noting लगा दिजेगा transverse wave can be produced transverse wave can be produced only in solids only in solids which have rigidity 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 पढ़ी है आपने elasticity पढ़ाई गई आपको rigidity पढ़ी है आपने elasticity में क्या होती है उसमें ऐसा force किसी body में लगा दिया जाए जैसे हम खड़े हैं अपने आपको body माल ले और हमारे pair को fix कर दो और उपर से आप force लगाओ और हम ऐसे घुमें और फिर अपनी position पर आ जाए ठीक है तो इस प्रकार का जो position होती है जिसमें क्यों body की position change हो गई और force हटने एक बाद body फिर अपनी position में आ गई वो rigidity होती है तो यह यह क्यों solids में होती है जिसमें rigidity होती है ठीक है and they can be produced only on the upper surface of liquid on the surface of liquid liquid के surface ने produce होती है क्योंकि liquid के surface के अंदर असा होता है अंदर नहीं होगा अंदर volume change हो जाता है देखे जरा अगर आप liquid के अंदर जाओगे तो volume change हो जाएगा उपर का liquid दबाएगा और नीचे के molecule थोड़े वो दब दब सकते हैं नहीं दबेंगे बताइए प्रेटकली समझेगा अगर liquid के अंदर जाओगे तो simple सी बात है उपर का pressure क्या करेगा नीचे के liquid को दबा रहा होगा तो नीचे कुछ liquid दब रहोंगे न और जब दबते हैं तो क्या change होता है volume change होता है और आपसे कहा जा रहा है कि volume नहीं change होना चाहिए इसलिए liquid के upper surface में तो यह produce हो जाती है इस प्रकार की waves लेकि lower surface में नहीं होती है तो अगर आपसे कहा जाए कि transverse wave कहा कहा produce होती है तो आप कहेंगे solids में कहा जहां पर rigidity होती है जैसे अगर ममी रोटी बना रही है और गीला आटा है वो solid है type का वो उसमें नहीं होंगी क्योंकि उसको दबाओगे तो volume उसका change हो जाएगा ठीक है अब लिखे longitudinal wave longitudinal wave दूसरे type की wave होती है उनका नाम है longitudinal wave जैसे आप एक spring ले लिजेगा और spring को ऐसे खीच के oscillate कराईए तब तक oscillate कराईए हम लिखते हैं पहले longitudinal wave जो ना समझीएगा अगर आप एक spring ले लिजेगा और spring को ऐसे खीच येगा और छोड़ दीजेगा तो spring ऐसे ऐसे oscillate करेगी ये spring है वेब ऐसे जा रही है और इसके जो spring के छले हैं वो भी ऐसे ऐसे oscillate कर रहे हैं तो क्या आप देख रहे हो कि हम देख रहे हैं spring नहीं है पेन में आप spring मना रहे हो जोड़ बोलते हो क्या आप इसमें देखा कि wave के चलने की direction में medium particle oscillate कर रहे हैं ऐसी wave को हम क्या कहते हैं longitudinal wave तो लिखेगा longitudinal waves are the waves longitudinal waves are the waves in which medium particles in which medium particles oscillate along the direction of propagation of wave propagate करना आगे बढ़ना along the direction of the propagation of the wave अब जरा समझेगा जब longitudinal wave चलती है तो action क्या होता है हम spring का example ले रहे हैं अभी मैं उसको बात समझाता हूँ देखे ये spring में जब वेब चलाएंगे तो हमने practically देखा कहीं कहीं spring के जो turns होते हैं और कहीं कहीं दूर होते हैं कहीं-कहीं नजदीक होते हैं, कहीं-कहीं दूर होते हैं, कहीं-कहीं नजदीक होते हैं, कहीं-कहीं दूर होते हैं, मैं spring का example ले रहा हूँ, medium में भी मैं समझाता हूँ, तो जहां पर medium particle नजदीक होते हैं, उनको हम कहते हैं, compression, compress हो गए, compression, और जहां दूर होते हैं, उसको कहते rarefaction यह fashion नहीं है rarefaction यह compression हो रहा है, यहां भी compression हो रहा है यहां भी compression है, यह भी rarefaction है ठीक है, तो आप क्या कहेंगे कि जब longitudinal wave चलती है तो जहां जहां medium particle थोड़ा सा नजदीक हो जाते हैं close हो जाते हैं, उनको हम कहते है compression, उस position को और जहां medium particle दूर हो जाते हैं उसको rarefaction कहते हैं जोड़ा paragraph change करके लिखेगा the place where the medium particles are close to each other the place where the medium particles are close to each other are said to be the state of compression are said to be in the state of the place where the medium particles are close to each other वो बहुत नजदीक होते हैं are said to be in the state of compression and where the medium particles are far away that is known as rarefaction where the medium particles are far away far away को मतला बहुत बड़ा आवे नहीं भाई थोड़ा बहुत फारवे अब उसमें थोड़ा बहुत फारवे नहीं लिखेंगे न that is called rarefaction the paragraph change करके लिखेगा the distance between two successive compression or successive rarefaction is called wavelength the distance between two successive compressions or rarefaction is called wavelength इस डाइग्राम को बना लिजेगा फिर मैं समझाता हूँ तो actually में action क्या होता है ये rarefaction और compression बनने में action क्या हो रहा है इसको नोट करिए बना लिजेगा फिर हम बताते हैं किया action क्या हो रहा होगा बता दीजेगा इसको रप कर दे जरा समझेगा इसमें action क्या हो रहा है देखे इसको रप कर दे हम एक example लेते हैं sound जो होती है वो longitudinal होती है हम बोल रहे हैं अभी नहीं बोल रहे हैं अभी चुप है तो हमारे और आपके बीच की जो air है वो अपने normal state में है यानि कि यहां से यहां तक थोड़ी दूर तक हमारे आवाज जानी है और जो air molecule है वो normal दूरी पे हैं सब यूँ कही है equilibrium में है ना ज़्यादा दूर ना पास जो भी उसके बीच की दूरी inter molecular range हो सकती है उसमें यह है अब जानते है inter molecular अगर दूरी कम करोगे तो इसको oppose करेंगे और दूर करोगे तो भी इसको oppose करेंगे यह तो होता है ना अब देखीगा हमने यहां से एकदम से कुछ चीज बोला हमने का हो डरीगा नहीं एकदम से हमने बोला तो क्या हमने किया हमने अपने मूँ के पास के particle को compress किया तो जैसे compress किया यह particle क्या हो गये होंगी यह नजदीक आ गए होंगी नहीं आ गए होंगे एकडम से एकडम से compress किया तो नजदीक आ गए होंगे यह position क्या है यह position क्या है इडिज़ पोजिशन आफ compression ठीक है अब तो वे नजदीक आएंगे और अभी मैं कह रहा हूं medium elastic होता है यह क्या करेंगे यह तोध़ा धंका मारेंगे किसकोँ ब Cakeटा इकडम से आप जैसे के line लगी वी है और एकडम से पीसे ठाक किस नजदीक आए तो पहले जहां से आपने धंका मारा वहां कि लोग एकडम से नजदीक आए फिर वो क्या करेंगे वो धक्का ऐसे से मारेंगे तो जब एकदम से ये दूर भगाने के कोसिस करेंगे तो इसके बगल वाले पार्टिकल्स कुछ ज्यादा दूर हो जाएंगे जितनी दूरत है उसे ज़्यादा दूर हो जाएंगे क्योंकि ज़्यादा इस पर फोर्स लगेगा यह कौन से पोजिशन है यह रेर फ्रेक्शन है अब जब आप अपनी स्टेज से ज़्यादा दूरत जाओगे और बगल में मॉलिक्यूल है तो understood बात है कि यहाँ के मॉलिक्यूल नजदीक हो जाएंगे तो यह फिर इसको जो विरोत करेंगे आप उसकरेंगे फिर यहाँ के मॉलिक्यूल दूर दूर हो जाएंगे तो यह क्रम चलता रहता है कंप्रेशन और रेर फ्रेक्शन का कंसेप्ट समझ में आई बार नहीं आई कि कंप्रेशन रेर फ्रेक्शन होता कैसे है समझ में बात आ रही ना यह कंसेप्ट होता है आपको लिखना नहीं है जैसे आपने बोला आपके आपने क्या क्या इन molecule को पुश किया यह molecule नजदी का है नजदी का है compression हो गया अब compression के बाद यह उसको oppose करेंगे एकदम से force लगाएंगे तेजी से और जब force लगाएंगे तो बगल वाले को इतना धका मार देंगे कि बगल वाला जिस दूरी पे था उससे ज़्यादा दूरी पे हो गया अब problem आगे तो molecule खड़े हुए हैं जगह नहीं थी अब जब यह ज़्यादा दूरी करेंगे तो आगे वाले molecule पे force लगेगा यह नजदी का जाएंगे यह करम चलता रहता है और यह लगातार वेब compression rare friction बनाती हुए आगे बढ़ती रहती है ठीक है तो यह तो हो गई दो प्रकार की mechanical वेब longitudinal वेब and transverse वेब sound वेब जो होती है वो longitudinal होती है और जो light wave है आगे पढ़ाई जाएगी वो transverse in nature होती है अब लिखे some definitions regarding waves waves के समद्ध में कुछ definition समझाई जा रही है some definitions regarding waves इन्हें मैं लिखवाऊंगा नहीं समझाऊंगा अकिवल इनके definitions आपको अपने आप लिखेंगे पढ़ भी चुके हैं आप बहुत जगे पहली चीज amplitude जिसके पहले भी आपको simple harmonic motion में पढ़ाये गया है amplitude क्या होता है the maximum displacement of the wave जितना maximum displaced होती है जैसे मैं अगर transverse की बारे बात करता हूँ तो maximum यहां से यहां तक displacement हो रहा है तो यह इसका displacement है इसको हम amplitude से a से denote करते हैं तो amplitude का मतलब होता है maximum displacement दूसरा है time period यह सब पढ़ चुके हैं दुबारा हम बता रहे हैं कि वर time period क्या होता है जितने time में वेब अपना complete oscillation जिस position पे थी crest पे थी तो lord के फिर crest में पहुँच जाए truff में थी तो lord के फिर truff में पहुँच जाए यहां थी यहां से lord के फिर वहीं पहुँच जाए तो यह time period होता है इसको t से denote करते हैं तीसरा होता है frequency frequency के definition क्या पढ़ी आपने the number of oscillations in one second ज़रा समझेगा यहां से लेकर के wave यहां तक गई एक oscillation complete किया कितने second लगे t second यानि कि in t second जो number of oscillations है वो one है और in one second अगर मैं कहों one second में कितने होंगे तो यो unitory method होगा one upon t होगा वह आप t second में अगर एक oscillation है तो one second में one upon t और हमने कहा जितने oscillation होते हैं उसी को frequency कहते हैं तो यही n हो जाएगा तो frequency n is equal to one upon t होता है यह हमने विसलिए बताया कि आपको मालू होना चाहिए होता कहां से है इसके बाद अगला है phase हमने पीछे भी बताया था phase वो है जो wave की position को बताता है wave के बारे भी पूरा description बताता है ठीक है और अगला है wavelength अभी हम बता चुके हैं wavelength the distance traveled by the wave in one complete oscillation one complete oscillation का मतलब यह होता है कि जिस position में wave थी उसी position तक जाने में crest से crest से trough से trough तक rarefaction से rarefaction तक compression से compression तक इसको wavelength कहते हैं इसको lambda से denote करते हैं यहां हम अगर कहें तो यहां से लेकर के यहां तक की जो distance है उसे हम wavelength कहते हैं और अगला है wave speed wave speed इसको V से करेंगे जो speed की definition होती है distance traveled in one second तो उसे wave और लगा दीजे the distance traveled by wave in one second is wave speed तो यह definition समझ में आ गई क्या क्या होती है अब लिखे देखो phase का मतलब एक बहुत व्यापक वर्ड ही है बहुत ही बतलब क्या कहें उसको बहुत detailed वर्ड है यानि किसी भी time जो wave की position को बताए wave की इस position में है उसकी speed का सब कुछ जो बताए phase होता है ठीक है तो इसका जो equation आपने displacement पढ़ाया ना a sin omega t तो omega t में 5 और प्लस कर देते हैं ये phase कहलाता है यहाँ पर ठीक है ये detailed word है मतलब इसको हम बताए देते हैं जो wave की position को बताए लेकिन wave की बारे में पूरा description जो देता है वो कौन होता है phase होता है ठीक है हमने बताए भी था आपको सब को जो wave की बारे में बताए वो phase बताता है यह जो angle इसका है यही phase है time के साथ-साथ value change होती रहेगी तो जब यह change होगा तो sign की value change होगी sign की value change होगी तो y change होगा तो velocity change होगी तो एक्सलेशन होगा एफ हुआ होगा तो force लगेगा force आएगा तो pressure लगेगा तो सब कुछ कौन explain कर रहा है इसका यह angle कर रहा है ठीक है यह phase बताता है ठीक है इसको हमने बताये बिता हिंदी में कला कहते हैं अगर पापा घर में इतना बोल दें कि बेटा बहुत कलाकारी आ गई है अच्छा बस इतना बोलके और रुख जाएं आप सोचिएगा आप अपनी पोजीशन दिन भर की या हफते भर की कितने एंगल से सोचोगे कि क्यों ऐसा कहा उन्होंने क्या इन्होंने ऐसा तो नहीं देख लिया जब हम वह ऐसा थे सोचेंगे नहीं सोचेंगे तो उस कलाकारी वड़ ने आपकी पूरी पोजीशन को एक्स्परेंड किया वह ये वेब की फेज है ठीक है यह example मत लिखेगा exam में अब लिखेगा relationship between relationship between frequency, wave speed and wavelength frequency, wave speed and wavelength relationship between frequency, wavelength and wave speed frequency बोले तो F wave speed बोले तो V wavelength बोले तो Lambda इन में relation निकालने हम जा रहे हैं इनके बारे में हम जानते क्या हैं ज़रा समझेगा हम एक चीछ जानते हैं कि wave यहाँ से चली और यहाँ तक आई यहाँ से यहाँ तक कितनी distance कवर कि उसने भई Lambda यहाँ से यहाँ तक time कितना लगा उसको T second यानि कि अच्छा wave speed क्या होती है distance traveled in one second और Lambda क्या होती है distance traveled in T second तो T second की अगर distance मुझे मालूम है तो हमको लगता one second की distance हम निकाल सकते हैं तो आप जानते हैं कि distance traveled by wave in T second क्या distance Lambda है इस diagram को बना लिजेगा अपनी जानकारी के लिए इसको फिलाल हम रब करना है तो T second में T मतलब एक capital लिखा हुआ है capital T denotes further time period तो distance traveled by wave in one second क्या हो जाएका Lambda upon T और एक second में चली गई distance को क्या कहते हैं इन्हें इस वेव स्पीट इस वेव स्पीट इस वेव स्पीट इन्हें वी बराबर Lambda upon T अच्छा चुकि T की बारे में बात तो कर नहीं रहें यहाँ पर F कहीं छुपा हुआ है तो as 1 by T is equal to F so F बोले या N बोलिए N बोल दीजे F माले आप confused हो जाओ N कहते हैं तो यह क्या होगा V is equal to so V is equal to N Lambda यह सबसे वेव का एक relation है सस्तामदा relation यह है आगे चलके इसी relation को थोड़ा सा modify किया गया है और light के लिए इस्तेमाल किया गया है इसको note करिए लिखे speed of waves speed of waves बहुत सारी waves के formula है इन्हें आपको याद करने है formula apply करने के लिए speed of waves देखे यह number न डाली 1 लिखे speed of transverse wave पहला है speed of transverse wave अभी हमने बताया था कि transverse wave होती क्या है जिसमें medium particle wave के चलने के perpendicularly oscillate करते wave ऐसे जा रही थी और medium particle ऐसे oscillate कर रही थे यही हमने बताया है transverse wave कहा कहा चलती है हमने का medium में rigidity होनी चाहिए यहनी transverse wave medium की rigidity पर depend करती है यहनी medium जितना ज़्यादा rigidity है प्राजीब लग रहा होगा word उतनी speed से transverse wave चलेगी मतलब क्या हुआ rigidity का मतलब क्या होता है आप किसी particle की position change करते हो ऐसे change किया आपने आपने force हटाया और particle धीरे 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 यहाँ आ गया और एक होता हटाया यहाँ आ गया हटाया है यहाँ लोग हटा गया तो बताएए इसमें speed ज्यादा है कि धीरे धीरे आने में speed ज्यादा है तो rigidity होने का मतलब होता जैसे आप position change करोगे force हटाया फट से यहाँ पर आ गया है force हटाया फिर फट से आ गया तो यह इसका मतलब इसकी rigidity ज्यादा है यानि कि transverse way में अगर medium की rigidity ज्यादा तो speed ज्यादा ठीक है पहली बात दूसरी बात सोगेगा अभी लिखेगा नहीं यानि कि transverse way proportionate होती है coefficient of rigidity पर eta इटा नोट कराया है ना आपको अब दूसरी बात ज़रा समझेगा अब हमने कहा medium elastic होना चाहिए medium में inertia होने चाहिए inertia mass पर depend करती mass बोले तो density क्यों density mass बान volume होगा अब बताइए किसी particle का mass हलका है और एक particle का mass भारी है दोरों में speed of wave किसमें ज्यादा होगी practically बोलिएगा एक हलका particle है एक भारी particle है आपने क्या क्या एक हलका एक plast एक समझेगा एक मैंने एक तार लिया हलका सा ऐसे और ऐसे लगाया और हमने ऐसे force लगाया और ये ऐसे एक दम से oscillate कर रहा है और एक भारी है उसमे फोर्स लगाया तो जल्देल्दी कूण oscillate करेगा भारी बंदिक्गत हो जाएगी तो यानि कि जो wave होगी वो इसकी density के inversely proportional होता है तो formula क्या दिया गया V is equal to V is equal to under root eta upon d इसको कैसे दिखाया गया ज़रा समझेगा एक सके लिखेगा नहीं हमने का V proportionate eta और V proportionate d V proportionate 1 upon d ऐसा बोला न हमने आपको याद होगा dimension पढ़ाई गया आपको हमने पढ़ाई थी होता क्या है कि आप कहरो eta पर depend करता कैसे करता भई eta दो गुना हो गया विलास्ची चार गुना हो सकती है तो हम इसकी power A लिखेंगे इसकी power B लिखेंगे और V proportionate eta to power A upon d to power b करके dimension लिखेंगे और dimension से A और V की value निकालेंगे A और B की यही तरीका था ना तो यह formula diet आएगा तो V is equal to under root eta upon d जहाँ eta क्या है rigidity of the medium और d क्या है density of the medium तो लिखेगा where eta is the coefficient of rigidity of the material of the solid चुकि solid में चल रही है ना eta is the modulus of rigidity of the material of the solid and d is the density d is the density अगर मैं यह dimension लिखता हूँ eta और d की और इसको solve करता हूँ इसकी dimension वही आएगी जो velocity की dimension होती है आपने dimension पड़ी होगी आप यहाँ रख करके चेक कर लिजेगा वही मिलेगी तो यह तो हो गया speed of transverse wave कहा पर in the material medium अगला लिखे next formula speed of transverse wave in stressed string speed of transverse wave यह तो heading ऐसे पड़ी तो वही तो मैं बोल रहा हूँ अरे यह रो कोई उसका खांदारी नाम थोड़ी है भाई कोई खांदान नाम थोड़ी लिखा है हमने तो ऐसे spelling लिख दी है density की spelling D से होती तो D लिख दीजेगा भाई रो indicate करो चाहाँ D indicate करो कोई फर्क नहीं पड़ता ठीक है जब मैं कहे रहा हूँ यह D density है तो density कही जाएगी आप रो लिख दोगे रो density हो जाएगी आगे हम पड़ेंगे तो रो को resistivity भी हम बोलेंगे ठीक है अलग-अलग उसके नाम हो सकते हैं कोई बात नहीं है जैसा इटा है अभी flow of liquid में कुछ नाम change हो गया उसका उसको viscosity कहते हैं हम ठीक है उसे कोई फर्क नहीं पड़ता रो लिख दो कोई दिक्कत नहीं है अब लिखे speed of transverse wave यही heading डाली है number two में in stressed string stressed string किसी stressed string में transverse wave की speed क्या होती है देखे हमने देखा कि अगर कोई string tight कर दीजेगा बिल्कुल ऐसे और इस प्रकार से wave को ऐसे खींशी और छोड़ दीजे तो आप देखें कि बहुत जल्दी उसमें wave चलती है यानि उस string में जितना ज़्यादा tension होगा उतना ज़्यादा उसमें speed होगी ठीक है और दूसी चीद उस string का जितना mass होगा mass per unit length उतना ही wave धीरे चलेगी तो v is equal to होता है under root t by m यह direct dimension method से लिखे जा सकते हैं यह formula होता है v is equal to under root t upon m यह formula याद करिएगा dimension में भी इस्तिमाल होते हैं where t is the tension of the string t is the tension tension मतलब जितना आप उसको tight करके बांद रहे हैं वो force tension of string और m जो है वो कहलाता है mass per unit length पर unit length मतलब this mass is not the mass of whole string यह पूरी जो string है उस पूरे का mass नहीं है अगर मैं आप से कह रहा हूँ कि 5 meter नंबी एक string है और इसका जो mass है वो 10 kg है तो m की जे किया इस्तिमाल करेंगे आप 10 kg 1 meter length की value निकालेंगे मतलब 10 by 5 तो यह 2 kg आप इस्तिमाल करेंगे ठीक है समझारी बात जो हम बोल रहे हैं दूसरी बात अगर मैं इस m की dimension लिखना चाहूँ तो what will be the dimension of m here वह यह m upon l है ना ml inverse 1 ml – 1 नहीं होता है या तो ml आप लिखा हो मैं बोलूगा ml – 1 सही चलेगा तो हम तो ऐसे लिखेंगे यह आप बोलोगे ml inverse 1 बोलिए ठीक है कहीं बताओगे तो कहेंगे किस ने पढ़ाया का नहीं पी बात पी ने पढ़ाया अच्छा वोले यहीं पढ़ाते हैं वह ऐसे पढ़ाते हैं तो आप उसको correct करिए ठीक है चलिए एक चीज और अच्छा चुकि मैं बात करता हूं इस्ट्रिंग की इस्ट्रिंग की वैसे जो शेफ होता कैसा होता cylindrical तो अगर मैं मास निकालना चाहूं m is equal to तो मास को हम कैसे निकालेगे वालूम इंट्यू डेंस्टी ठीक है तो अब बताइए वालूम सिलेंडर का वालूम क्या होता है पाइया स्क्वार एक्च तो क्या बताया हाँ हाँ वालूम का फार्वॉला बेस इंटू हाइट होता है अगे एरिया बेस हां एरिया साइलेंट है इंग्लेस में करने कुछ ही साइलेंट हो जाती है एरिया बेस इंटू हाइट तो देखो एडिया तो हो गई पाई आर स्क्वार और यहां हाइट यॉन्थ क्या ली जाएगी वन मीटर तो कि मैं जो एम का इस्तेमाल कर रहा हूं we are taking unit length तो यहां पर जो L होगा ना वो वन होगा और density को हम लिखेंगे चलिए मैं रो से लिख गता हूँ सो अगर हम velocity का एक और formula दें तो अंडरूट टी अपान πाई आर स्क्वार रो ये भी formula बनाया जा सकता है देखें एक चीज़ और है formula को रटिएगा नहीं कि आपने एक formula रट लिया उच्छी नहीं दीद क्या करोगे अच्छा अब ये बताओ ये बात string की हो रही है अगर मैं t upon here यहां पर t upon πाई आर स्क्वार बोलें t का मतलब होता है string को ऐसे आप tight कर रहे हो ठीक है string elastic है पहले बोला गया है तो string क्या करेगी जितना आप उसको tight करने के लिए force लगाओगे उतना ही वो restoring force लगाएगी बिना elasticity के वो वेब को नहीं चला सकती तो यह क्या लिखा है इसको देख रहे हैं आपको कुछ नाम नज़र आ रहा है यह कुछ नाम समझ में आ रहा है यह टी अपान पाई आर स्क्वार देखो pressure सही कह रहे हो आप लेकिन वो थोड़ा सा liquid में ठीक रहता है उसका नाम उसका gases में ठीक रहता है कि इस्ट्रिंग को जो आप tight कर रहे हो तो force अपान एडिया क्या होता है इस्ट्रिस होता है ना सही कह रहे है आप you are correct रही हो लेकि थोड़ा सा यहाँ पर नाम प्रिसर अच्छा नहीं लगता ना कुछ नाम होते हैं ठीक है तो जैसे वो प्रिसर जो नाम है तो तो इसको हम is stress कह सकते हैं नहीं कह सकते हैं अब होता के आपने ये फार्मला रड़ लिया T upon M आप ढूंड रहे है M कहा है T का नहीं दिया उन्होंने T उन्होंने स्ट्रेस दे दिया तो आप सर्च करके लाओ ना वहाँ से तो देखे तो एक विलास्टी का फार्मला और हो गया अंडरूड इस्ट्रेस अपान डेंसिटी ये भी फार्मला हो सकता है ये इस्ट्रेस इस्ट्रिंग के लिए सब चल रहे है तो ये करी कोई फार्मला इसमें हो सकता है तो ये तो हो गया स्पीड आफ लॉंगिटूडनल वीब लॉंगिटूडनल वीब बोले तो sound wave is a simplest example speed of longitudinal wave यह formula करप्या याद कर लिजेगा यह बिलकुल tip पे होने चाहिए आपकी हाँ जी आवाद नहीं सुन जा रही है speed of longitudinal wave यह note कर लिया था ना कोई आवाज आ रही थी ना मुसको समझ नहीं पारे से क्या बोला जा रहा है longitudinal wave क्या होती है जिसमें medium particle wave के चलने के parallel along the particle along the wave वो oscillate करते है simple example is sound sound is a longitudinal wave sound medium particle में चलती है यह आप घर में experiment कर सकते हैं experiment करने का तरीका क्या होता है आप एक माचिस ले लिजेगा वो मैंने ऐसे रखा है खाली ने खाली ने दो हैं ऐसी माचिस का डिब भी ले लिजेगा वैसे चुक्छे ऐसे experiment लड़के अब करते नहीं न वो तो google search करते है तो google न करिएगा ऐसा ले लिजेगा ले लिया एक और ले लिजेगा और इसमें छेट कर लिजेगा और छेट करके ये माचिस की तीली में फसा करके एक धागा बांदीजेगा इससे निकले ना दोनों में ठीक है और इसको दूर ले जाईएगा और एक लोग hello वो लगते हैं और hello पता वहां तर अपने अवावाद जा रही है धीरे से hello hello वो लिएगा तो उस धागे के माध्यम से वो sound जाएगी सामने वाले को सुनाई पड़ेगा सुनाई पड़ेगा पकी बात है शर्त क्या है धागा थोड़ा tight क कर दीजिएगा ठीक है तो यह मीडियम पार्टिकल में वो जो sound होती है वो जाएगी ठीक है यह एक्सपरिमेंट करके आप देख लीजिएगा ऐसा इसका बच्चे करते नहीं है करा गया जाए अब लिखे in solids लिखे speed of longitudinal wave speed of longitudinal wave longitudinal wave कहा कहा नमबर एक लिखे in solids अब मैं एकर solid की बात करूँगा और हमने भी कहा wave के चलने के लिए elasticity चाहिए तो solid में elasticity कहों सी आती है यंग's modulus तो v is equal to sorry v is equal to under root y by d d i density है y by d where y is the नाम ब्याद है y का young's modulus where y is the young's modulus of the material y क्या है young's modulus of the material of solid of the material of solid और d क्या है आप रो भी कर सकते हैं उसको confuse मत होईएगा density of solid अब देखिए इसके लिए iron लिया गया और iron की young's modulus की value ली गई और उसकी density ली गई और इसमें देखा गया तो speed तक्रीवन 5096 आई यह experiment करके देखा गया और real में speed 5130 होती है तो लगबग लगबग बरावर थी इसलिए इस फार्मने को correct माना गया है तो यह हो गया solid में longitudinal wave कैसे चलती है तू लिखे in liquid liquid भी कैसे चलती in liquid यह solid में थी दूसरा है in liquid अब liquid में जो elasticity होती है उसको किस नाम से जानते है bulk modulus भी अब आई डी तो formula होता वी इस एक्वल टू अंडरूट भी बाई डी वेर बी इस दा bulk modulus जो बी है उसको bulk modulus कहते है bulk modulus आप दे material of the material of the medium और डी जैसा की known है यह लिखा गुआ है density of liquid लिखेगा यहां लिखे जेल है नहीं confuse हो जाओगे density of liquid यहां भी experiment किया गया और वो सही पाया गया यह liquid लिया गया और liquid में उसकी water लिया गया water की density रखी गई water का भी रखा गया और जो speed निकल के आई तक्रीबन तक्रीबन निकल के आई थी वह 1450 इससे calculation से आई 1414 और होती है 1450 लगभग equal था इसलिए इसको सही माल लिया गया ठीक है अब बहुत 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 इंपॉर्टिटीडनल लिखेगा speed of longitudinal wave समझ में आ रही जो हम बात बोल रहे हैं यह formula भी याद करने है ठीक है speed of longitudinal wave ब्रेकनली दो sound ब्रेकनली जी का sound in gases इन gases ब्रेकनली में newton's formula न्यूटन साब आप जानते हैं जहांपर कोई नियम आया न्यूटन साब अगर जग गए तो फिर छोड़ते नहीं हैं यह मेरा formula ले लो newton's formula जलाज समझेगा न्यूटन साब ने कहा लेकि अंडरूट b by d आपने बोला है न बी क्या है stress bonisten होता है उन्होंने कहा अगर किसी gas का pressure p है और उसकी density d है तो उसमें velocity of sound अंडरूट p by d होता लिखे according to newton according to newton when the longitudinal waves travel in gas when the longitudinal waves travel in gas the temperature of the gas remains constant is ko underline कली जेगा the temperature of the gas remains constant longitudinal wave travel in gas travel in gas the temperature of the gas remains constant temperature of the gas remains constant ko underline कली जेगा और ब्रेकन रिखेगा isothermal process heat में पढ़ाया गया होगा या पढ़ाया जाएगा isothermal process ऐसा process जिसमें की temperature constant रहता है then then the speed of the sound in gas is given by v is equal to under root p by d उन्होंने का अगर किसी gases medium में sound चलती है बोले तो longitudinal wave चलती है तो एक तो उसका temperature constant रहता है और वहाँ speed होती है under root p by d where p is the pressure of the gas and d is the density अब देखे हमने इनको calculate किया ठीक है we know that at 0 degree centigrade जो pressure होता gas का वो तक्रीबन होता है 1.0 बोले तो atmosphere pressure 1.01 into 10 power 5 newton per meter square पड़ा होगा और जो density gas की होती है 1.29 होती है 1.29 kg per meter cube यह तो होता है unit so जब मैंने यहाँ v calculate किया यहाँ पर under root हमने मतलब newton ने calculate किया तो 1.01 into 10 power 5 upon 1.29 और इसको जब calculate करके value निकाली उन्होंने तो यह 280 meter per second थी यह newton ने calculate किया और उन्होंने का it is the speed of sound in gas medium at 0 degree centigrade temperature change हो जाएगा तो gas की sound की speed change हो जाएगी ठीक है अब problem value तो देजी लेकिन जब experiment करके निकाला गया तो यह speed तक्रीबन 330 के आसपास आ रही थी 330 meter per second अब उस समय के scientist अपनी खोपड़ी खुजला रहे थे कि आकर गलती कहां पर हो रही है और गलती कर कौन रहा था गलती किसने की थी अरे जिसने फार्मला दिया था और Newton की गलती को सर्च करने के लिए उसमें किसी की कुबत तो थी नहीं Newton के इर्द गिर्द कोई ऐसा scientist नहीं था जो यह बता दे Newton साब या तो गुणनागर्दी करते हों कि अगर मेरे नियम को गडबड किया तो उठाक पड़क तूँगा कुछ रहा होगा ऐसे एरिया के उसमें कोई भी Newton के नियम को चैलेंज नहीं कर पाया और उसके सव साल बाद जड़ा टाइम देखेगा 100 year of Newton एक साइंटिस्ट आये उन्होंने इस नियम को करेक्ट किया किसके नियम को नियम को करेक्ट किया इसलिए वो बहुत बड़ा नाम हो गया लिखे लापलास करेक्शन चुकि करेक्ट किया Newton को उन्होंने लाप्लास करेक्शन अब चुकि भाई साब ने करेक्ट किया न्यूटन को तो इनको सब गोदी उठा ले आए बेटा कहा थे तुम सौ साल बाद आयो अब जुरा समझे उन्होंनों कहा क्या उन्होंने का न्यूटन वाज नाट रहा न्यूटन गलत नहीं थे उन्होंने का होता क्या है कि जब किसी gases medium में sound चलती है तो वहाँ पर rarefaction और compression create होते हैं ठीक है तो जहाँ पर rarefaction create होता है वहाँ temperature बढ़ जाता है जहाँ compression होता है वहाँ temperature कम हो जाता है यानि कि Newton ने जो कहा था कि ये system कैसा होता है Isothermal process यानि temperature is not changing ये गलत है ये सही नहीं है temperature change होता है जहां पर compression होता है वहाँ heat create होती है जहां rarefaction होता है वहाँ heat का loss होता है लेकिन ये process इतनी इतनी जल्दी होता है कि ये जो create हुई gas ना तो इस medium से बाहर जा पाती है ना loss हुई gas बाहर से अंदर आ पाती है जब heat का transfer नहीं होता है उस medium को क्या कहते है heat पढ़ी आप लोगों ने नहीं पढ़ी अभी तो क्या कहते हैं उसको आई सो तो हम सो गए अब नया नाम बता हो ना adiabatic कहते हैं क्या कहते है adiabatic process कहते हो जब heat अरहा बरड़ा गया मतब काम किया heat ना body से जा रही है ना आ रही है तो आत्म ही डायबैटिक हो जाता एशले कहते है थो आ याAST exercise का वीडियम के साथ नहीं होता है तो उन्होंने का Speed of Sound जो इन्होंने पी बाइडी दिया है ना इसको आप गामा आउड लगा दो गामा पी बाइडी गामा क्या होता है वो specific heat का ratio होता है CP upon CV और गामा की value जो होती है gas के लिए monotonic gas के लिए, sorry monotonic gas के लिए वो तक्रीबन 1.4 होती है 1.4 तो जब इन्होंने गामा की value 1.4 रखी monotonic के लिए तो Speed of Sound तक्रीबन 330 meter per second आई तो he was correct तो Laplace correction लिख लेंगे समझ में आ गया कि बेन the gas sorry sound moves in a gas travel in a gas it is a longitudinal wave so compression and rarefaction takes place during compression the heat generates in the medium during rarefaction there is a loss of heat but जो generate ही heat है वो बाहर नहीं जा पाती loss of heat बाहर से अंदर नहीं पाती तो system कैसा होता है एड़विटिक होता है और यह Speed of Sound होती अंडरूट गामा PYD चूंकि Laplace ने correct किया Newton को इसलिए वो बहुत बढ़े लाव इट एक्जामनर्स को बहुत पसंद करते हैं लाप्लास का रेक्शन बहुत आता है तो कर लिजेगा ठीक है एक